कॉंग्रेस ने गुजरात में प्रस्ताविद पार्तापी नर्मदा लिंक परियोजना को आदिवासियों के हितों के विरुद करार देते हुए कहा कि इस परियोजना को पूरी तरह रत किया जाना चाहिए मुख्य विपक्षी पार्टी ने यहां भी कहा कि इस परियोजना को रत किये जाने तक वह अपना अंदोलन जारी रखेगी सरकार नहीं कह रही है सरकार ने तो पहले कह दिया कि पारतापी नर्मदा लिंक हम बना रहे हैं जिसमें कम से कम पचास हजार से ज्यादा आदिवासी परिवार प्रभावित होंगे जिसमें बहुत बड़ा जंगल हमारे पास सिर्फ साउथ गुजरात में अच्छा जंगल है वो पूरा जंगल बरबाद होगा उस नुकसान को करने की बात बारत सरकार ने कह के वोट बेंक पॉलिटिक्स कच्छ सवराष्ट और नौर्थ गुजरात के लिए किया पर बाद में जब लगा कि ये तो बड़ा नुकसान 27 सीट से सेड्यूल ट्राइब की तो सरकार की जगे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सियार पाटिल ने एक एनाउंसमेंट किया कि अब पार तापी नर्मदा लिंक स्कीम जो है इसको हम अभी इसको लागू नहीं करेंगे हम इसको रोक देते हैं और भाजपा वाले फटा के जलाने लगे मेरा तो सवाल उनको ये है कि आपकी सरकार है योजना डिकलेर आप करते हो पब्लिसिटी आप करते हो और फिर उसी स्कीम को बंद करने की आप ही बात करके फटा के जलाते हो वो किस बात का आप उत्सव मना रहे हो तो हमारे कुछ सवाल भी है इस बात में हमारे साथ ही इसके उपर आपके साथ विस्तार से बात करेंगे मैं फिर से दोराना चाहता हूं कि डेवलपमेंट के खिलाप कांग्रेस पार्टी कभी भी नहीं है पर सिर्फ चंद लोगों के फाइदे के लिए हजारों आदिवासी परिवारों को नुकसान करने की बात कोई क करेगा तो कांग्रेस लड़ेगी मैं आज भी मांग करता हूं कि नर्मदा का अठरा लाख हैक्टर इरिगेशन का कमांड एरिया था वो क्यों नहीं किया कच में पानी क्यों नहीं पहुंचा सवराष्ट के जरूरत-मंद लोगों को क्यों नहीं पहुंचा नॉर्थ गुज कार